हलो फ्रेंड्स वेलकम बाच आज में बनाऊंगी आपके लिए उलन फ्लावर और यह रोस फ्लावर है खुपसर सी रिजाइन है सीम्पल सी है जो उल के साथ मैं बना रही हूँ अगर वहीं चाहिए आपको तो इसके लिंग डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी यह थोड़ा सा पतला सा उल है इसके लिए मैंने 2 लेयर लिये हैं अगर नॉर्मल उल यूज़ कर रहे हैं तो एक लियर के साथ भी इसको बना सकते हैं सबसे पहले हम लोग बनाएंगे 7 चैन अगर आप मैजिक रिंग के साथ इसको स्राट करना चाहते हो तो वैसे भी आप कर सकते हो यह चैन बना दूगी। उसके बाद तीन डबल क्रोशिय बनानी है यह ठीसरी अ उसके बाद फिर से हमें दो चैन बनानी है पर मतलब दो चैन, तीन डबल क्रोशिय दो चैन और फिर सिंगयन लॉट के सथ इस एटाच करना इस तरह से के पंखुडी बन जाएगी। अब दूसरी पंकुडी बनाएंगे सेम वही पैटर्न दो चैन स्टार्ट करेंगे तीन डबल क्रोशीड बनानी है बस जैसे आप बनाऊगे तो थोड़ा-थोड़ा सा उसको खीच लिएगा टाइट करते चलिएगा तीन डबल क्रोशीड फिर दो चैन उसको सिंगल क्रोशीड के साथ अट्याच कर देना है इस तरह से पंकुड़ा बनेगी इसी तरह से आपको बाकी पंकुड़ा भी बनानी है यह जो ओल है मैंने यह ब्रधान इंब्रोइडी का लिया है अगर आपको यह थोड़ा सा शाइनी और टाइट ओल आता है इससे अपकी जो फ्लावर है वो अच्छाएंगे अगर आप कुछ और यूज़ कर साथे तो यह डेफिनिटल आप जैसे चाहो वैसे यूज़ कर सकत आप टूटल हम यहाँ पे पाच पंकुड़या बनाएंगे यह जो फ्लावर है हमारा इसका यह फर्स लेयर है अंदर के साइड वारा इसलिए यहाँ पे जो पंकुड़या पर नेगी हो थूड़ सी टाइट बना दीजेगा यह छोटी साइज में बना दीजेगा दो चैन और इसको सिगल नॉट के साथ इसको अटैच कर देंगे यह दिखेगा इस तरह से हमारे एक फूल बन जाएगा अब हमें इसका सेकंड लियर बनाना है तो सेकंड लियर बनानी के लिए या करना पड़ेगा तो पहले हमें चैन के लूप बनानी पड़ेंगे तो तो अब ही सिंगल क्रोशिया बनाई फिर तीन चैन बनाएंगे तीन चैन और सिंगल क्रोशिया के साथ इसको अटैच कर देना है आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत स्किप कर दिएगा क्यूंकि बस यह दहान रखिएगा कि आपको हर एक राउंड के साथ इससे पांच जो अब दिएंगे जेए तो इहां पे हमें तोटल छे बनानी है इस पांच पंखुडियो में आप 6 लेयर को IDEसे सिंगल क्रोशिट के साथ इसमें आटाच कर देना है ऐ Ci है थोड़ा सा इसको एक्दम पंख्धे उपर पंखुडिया थोड़ा सा इसको पीछे कर दीजेगा क्योंकि ये फिर उस्पंखुडी जैसा शेप ले लेंगे अब यहां तक वीडियो आपको अच्छा लगी तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और जो भी पार्ट जो भी लियर जहां तक आपको समझ में ना आए तो प्लीज आप बेजी जो को कि मुझे से कमेंट करके पूच सकते हैं मैं आपके हर सवाल का अंसर दे दूँगी और इस तरह से हमारी छे लूप बन गए अब इसमें हमें पंकुडिया बनानी है वह सिंपल सा जैसे हमने पहले पंकुडिय बनी वैसी हमारी आगे की बनेगी बद जो डबल क्रोशिट की कौन संख्या है वह थोड़ी ही चेंज हो जाएगी तो पहले हमें दो चैन बनानी है उसके बाद इसमें अभी पांच डबल क्रोशिट बनेंगे यह दूसरा पर तीसरा चौरता पांच और फिर इसके बाद दो चैन उसको सिंगल क्रोशिट के साथ अटाच कर देंगे यह भी किस तरह से है पंकुडिय बन गई अब नेक्स्ट वैसे ही दो चैन फिर पांच डबल क्रोशिया बहुत सिंपल सा डिजाइन है पर इतनी खूबसूरत सा फ्लावर बन जाता है कोई भी इसको बना सकता है जिसको भी बस क्रोशिया चलाना आता है और चैन बनाना आता है सिंपल सी है एक पर आप सीख गए तो आप इसके साथ बहुत सारी चीज जैसे थालपोश बना सकते हैं तोरन बना सकते हैं या जो मैं अभी इसका थालपोश और एक टेवल देखोर से खाऊंगी वह भी आप ट्राइ कर सकते हो तो इसका नेक्स पार्ट में हमें वह भी दिखेगा तो यहां पर मैंने चे पंकुडिया बना दीगी तिके अब इसके न और डबल कुश्या की संख्या भी बड़ेगी तो यहां पर मैं चार चैन बनाओंगी नॉर्मली हमने पहले तीन चैन बनाई थी चार चैन बनाओंगी फिर एक कम करके उसमें हां सिंगल कुश्या के साथ इसमें अटाच कर दूँगी फिर चार चैन फिर सिंगल कुश्या के आटाज कर दोंगी इसी तरह से आपको टोटल सेवंथ लूप बनाने हैं चार चेंड सीलर कुछिया के साथ अटाज थोड़ा बहुत आपको थोड़ा पीछे करके इसको छे जो पंकोड़े हमने बनाई थी उसमें साथ लूप आपको एंट्जस करने हैं जैसे मैं आपको बता रही थी कि इसके तरहन भी बहुत खुबसूरत बनता है अगर आप चाहते हो कि मैं आपकी साथ तरहन की डिजाइन शेयर करूँ तो प्लीज आप लाइक कर दीजेगा वीडियो को और मुझे कमेंट करके बता दीजेगा कि आप चाहते या नहीं तो मैं उसके अकॉर्डिंग नेक्स्ट वाला जो वीडियो है वह आपको तोरन का बताओं या यह तालपोस्ट का वीडियो तो मैं बनाई रही हूँ जो इस खुबसूरत सा है उसकी जो डिजाइन है वह भी आपको लास्मे में शेयर करूँगी कि इसका नेक्स पार्ट में क्या आ सब्सक्राव पनाने हैं बस यहां पर के सब्सक्रावल कर्शन की संघया बढ़ेगी यहां पर हमें टोच Mr. गोटल्न की सब्सक्राप कर देना है ऐसाइब इस तरह से हमारी सब्सक्रावाख भी बैखार में pessimु कर्देर क्वाग दीन बीडिया मैं ग्यागी थोड़ावाला क साइज भी थूड़ी बड़ा ही काता है तो इसलिए double crochet की संक्या हम इसमें add करते रहे हैं फिर हमने दो चैन बनाई छे double crochet बनाए बहुत जादा बड़ा फ्लावर चाहते तो आप यहां पर triple crochet भी यूज़ कर सकते हैं इसको अटैच करेंगे इसी तरह से आपको पकुड़े बनानी जैसे हमने आपी 7 लेयर का थर्ड लेयर बनाए इसके बाद हम 8 वाला बना सकते हैं जितना फ्लावर आपको बड़ा चाहिए उतना आप बना सकते हो त्री लेयर तक भी अच्छा दिखेगा और 4 लेयर का बड़ी कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो 4 लेयर का बनाते हैं तो यहाँ पर मैंने 4 लेयर का बनाया है सेम डिजाइन है जैसे 3 लेयर में हम लोगों ने 7 पंकुड़े बनाई थी 4 लेयर में हम लोगों ने 8 पंकुड़े बनाई है तो आपको लूप है वही है चार चैन सिंगल हम लोगोंने six double crochet बनाए थे तो इस वाले में हमें seven double crochet बनानी है बस इतना सा minor difference है बाकी loop same संख्या लीजेगा chain की seven double crochet बनेंगे उसके बाद दो chain और single crochet के साथ इसको attach कर देंगे इस तरह से बन गई इसको पीछे के साइड से हम crochet के साथ attach करके cut कर देंगे और इस तरह के को इस तरह से अलोग छुपा देंगे तो इस तरह से हमारा perfect rose flower या बन गया आप देख सकते हुगे कितना फूबस्वरत लग रहा है और अब इसके साथ तो मैं इसकी ग्रीन कलर की जो कुंप पते बोलते लिफ बनाना बताकटी दीशू जै तो लीव बनानाभी बहुत सिम्पल इसमें नी करना चैनशनी और लूब बना लेने हैं कि आप पंपूरे वालब बनाया था तो यहांते हम लोक नौ्स्ट लीफ ही बनाएंगे तो उसके लिए मैंने एक सिंगल क्रोशे बनाए फिर पाथ चैन इसको सिंगल क्रोशे के सथा टैच करती है फिर पाथ चैन सिंगल क्रोशे के सथा टैच करती है इसी तरह से आपको टोटल एट लूप बनाने हैं ग्रीन कलर के साथ भी यह हमारे टोटल एट लूप बन गए अब इसके उपर क्या करना है तो बस हमें क्योंकि अगे ताल पोश बना रहे हूं तो उसके अकौर्डी इसको शेप दे रही हूं तो मैंने यहां पर पहले फीन मेनाने हूंगी यह दू और उसको को डूबल क्रोशे उसको मतलब क्रोशे यहां पर बना रही हूं तो टोटल हमें यहां पर 6 ट्रिपल क्रोश्य बनानी है यह चार फिर 5 दो तीन चार पांच और यह एक 6 तो हमें यह पर 6 ट्रिपल क्रोश्य बना दी है इस देखिएगा फिर 5 हैं एक, दो, तीर, चार, पाँच, और ट्रिपल क्रोशे के साथ, नेक्स लूप में हम इसको अटाच कर देंगे, यहाँ पे भी वैसी, छे, ट्रिपल क्रोशे बनेगी, दो, तीर से, और इस तरह से ही आपको पूरे, राउंड को मतलब जो एट हमने पंकुडे बना रहे थे, तो एट पते भी बना लेने हैं, इस तरह से आपका एक फ्लावर डिजाइन कंप्लिट हो जाएगी, आप डिफरेंट कलर्स में इसको बना सकते हैं, अगर छोटे प्रोजेक्ट के लिए बना रहे हैं, तो तीन लेयर का भी बहुत कुपसरा दिखता है, और बड़े प्रोजेक् यह फाइन है, ग्रीन कलर के छे ट्रिपल कोशिट बनाये थे, वहाँ पर थर्ड नमबर और फोर्स नमबर के बीच में जो चैन है, उस वहाँ पर हम लोग यह वाइट कलर का उल अटाच करेंगे, यह राउंड फर्स है, वाइट कलर के उलका, तो यहाँ पर हमें सिब डबल क्रोशिट बनानी है, हर एक चैन में एक एक डबल क्रोशिट बनानी है, वस, यह रूसरी, आपको कही और अटाच नहीं करना है, जहां मैंने पर्टिकुलर पॉइंट बताया, वही पर आपको 24 दबल क्रोशिट बनानी है, है कि इसके बाद के तिन, चार उसके बाद फिर दो ओर डबल क्रोशिट, और यह नौ, टोटल हमें 9 डबल क्रोशिट बनानी है, वही तो दी चार, पांच,शे साथ, इसके बाद हमें आपे दो चैन बनानी है और फिर नेक्स्ट वाली चैन में फिर से डबल कुश्या बनानी है तो इस तरह से दो चैन का लूप बनाना है आपे तो फिर आपको सेम नौ चैन ही बनानी है आगे लब तीन चैन उस पर फिर चार चैन लूप पर चार डबल कुश्या लूप पर इसके बाद फिर दो डबल कुश्या और यह दो यह पूरे हमारे नौ डबल कुश्या बन जाएंगे और इसके बाद दो चैन फिर नेक्स वाली चैन में एक ओर डबल कुश्या इसी तरह से आपको पूरा राउंड कंप्लीट करना है इस वाले राउंड में सिंपल सा है नौ नौ डबल कुश्या बनेंगे नौ डबल कुश्या के बाद दो आप फिर से इनोरवल क्रॉशिया है तो इस तरह पूरा राउड कंप्लीट कर लिजिए स्टार्टिंस हम ने क्रॉशिया से स्टार्ट किया थे इसलिए यहां पे हम यह दो चान बनानी है और फिर इसको final attach कर देना है और इस round को complete कर देना है यह देखिएगा इस तरह से अब next round शुरू होगा round number 2 यह complete होने के बाद इस तरह से देखिएगा ऐसे loop दो दो chain के loop बनेंगे आठ अब next round के लिए अब यहाँ पे हमें total 11 double crochet बनानी है हर round में दो दो extraire होती चलेंगी तो simple सा है हर एक chain के उपर एक एक chain सिर्फ फर्स्ट और स्टार्टिंग में एक extraire हो जाएगे मतलब दो add हो जाएगे तो ग्यानो नबर हो जाएगे नो और यह यह नो chain के उपर नो double crochet के उपर नो double crochet आगई अब जो हमने लूप बनाया था दो chain वाला वहाँ एक extraire होगी और यह जो लूप है उसमें हमें और एक double crochet होगी करनी है और फिर दो chain और फिर उसी में ही और एक double crochet हुआ है आप फिर चैन में हर एक चैन पर एक डबल गोश्य आप ती इस चार पिर पांच चे साथ आठ नो दस और ये ग्यारा इस तरह से सेकंड राउन में हमारी टोटल ग्यारा डबल क्रोशिया बनेंगी ये दो चैन और फिर से सेम पैटर्न आपको आगे भी फोलो करना है हर एक चैन में एक एक डबल क्रोशिया हर राउन के साथ हम क्रोशिया की जो संक्या है उसको बढ़ाने वाले है क्योंकि उसकी हमारी जो थालपोश है उसकी साइज बढ़ने वाले है ठीक है और यह जो लियर्स बना रहे हम वो डिपेंड करता है कि जो फाइनल अपने जो फाइनल पिक दिका देखा होगा उसमें हमें कितनी पंखोडिया चाहिए मतलब लियर्स कितनी चाहिए तो मैं चार लियर का बना रही हूं इसलिए मुझे यहां पे चार राउन बनाने अगर आप पांच लियर्स का मना चाहते हैं तीन लियर्स का तो उसके अकॉर्डिक यहां पे राउन बनाईएगा ठीक है तो यह हमारा दूसरा राउन बन गया अब थर्ड राउन में अब थर्ड राउन में क्या होगा दो और एक साइड होंगी मतलब हमने सेकंड राउन में टोटल ग्यारा डबल कुरूश्या बनाई थी तो इस वाले राउन में हमारी 13 थर्टे नूमर डबल कुरूश्या बनेगी और एक चैन के ऊपर एक डबल कुरूश्या बनानी है कही कुछ स्किप नहीं करना बस दो एक स्टाआड होंगी एक स्टार्टिंग में और एंड में फिर दो चैन और फिर उसी वाले लूप में और एक डबल कुरूश्या और आगे वाली का स्टारटिंग चुरू हो जाएगा अपने एक चीज नोटिस की होगी आप है कि दो-दो हम एक साइड करें बाकी पैटर्न सेम है पाकी पैटर्न में कुछ भी हम लोगों नहीं चेंजस नहीं किये है तो सिल्पर से डिजाइन है खुबसूरत सी है आपको जरूर पसंद आएगी जरूर ट्राइ कीजेगा और अग तो उसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी पार्ट वन अल्डेडी अप्लोडेड है मैं थोड़ा टाइम लेके अप्लोड कर रही हूं क्योंकि आपका रिस्पॉंस कैसा है आगर मैं एक साथ शूट करके एक साथ अप्लोड करूंगी तो काफी सारे लोगो का रिस्पॉंस में देखो कि लोगों को क्या चीज समझ में नहीं आ रही तो इसलिए आप कमेंट करे कीजिएगा कि जहां पर भी दिक्कत हो क्योंकि जब इसका नेक्स पार्ट आएगा तो जो आपने फर्स्ट मुझे कमेंट में पॉब्लम पूचे है जो आपको नहीं अब देहां से देखोगे तो वे आप समझ जाओगे इसलिए मैंने हर एक पार्ट को कवर किया है कुछ भी आप स्किप नहीं करें ठीक है हमारा थर्ड राउंड बन गया ऐसे आपको टोटल चाहर राउंड बनाने है अब फोर्थ राउंड में फिप्टीं डबल कुश्या बनेगी एक बार आपको दिकाही देती हूं आपको चैन और अगर आपने पहले एक भी डबल कुश्या डोली बनाई है या थालपुश्य बनाया है तो सिंपल डिजाइन है आप समझ जाओगे अगर कोई बिगनर है वो फॉर्स टाइम ट्राइक कर रहा है तो इसलिए आपक एकस्पलें कर रही हूँ हस्टेग समझा रही हूँ फिर भी आगर आपको कोई दिखकर आती है तो बेची जग होके मुसे कमेंट करके पोच सकते हैं या इन्स्टापे फेलूक पे आप मैसेज करके पोच सकते हैं उसकी लिंक में बैने डिस्क्रिप्शन में दे भी है बस अब जब भी वीडियो के बारे में कोशीनिंग करते हों तो जो टाइमिंघ है कि इस वाले टाइमिंग का यह वाला लियर यह वाला राउंड हमें समझ में निया रहा वो मैंशन किई कीजिएगा ।ब मुझे आपको समझाने में थोड़ी सी ईज़ी आजाता है कि आपको पर एक डबल कुरश्या बनेगी हर एक डबल कुरश्या के उपर एक डबल कुरश्या होगी अगर हमको पांच लेयर का यह बनाना है तो यहां पर और एक लेयर आड़ कीजेगा और नेक्स्ट वाले लेयर में आप सेवंटी और डबल कुरश्या बनाईएगा तो यही पर यह वाले लेयर को यह 9 वाला यह 11 यह 13 और यह 15 इस तरह से हम लोगों ने पूर लेयर मनाया है अब इसके बाद जो मेन पार्ट है हमारी डिजाइन का पॉफ स्टीचेज हैं अगर आपको पॉफ स्टीच नहीं आती तो इसके अल्ड़ेडी मैंने बहुत सारी वीडियो बना चुके हूँ वहाद जाकर चेक कर सकते हैं यहां पर आप से दिखिएगा आप समझ जाएंगे काफी सारे टाइप के पॉफ स्टीच होते हैं आप जिसमें कमफर्टेवल हो आपको जैसे बनाना आता है आप उस तरह से यह पॉफ स्टीच बना सकते हैं मैं यहां से बीच में स्टार्ट किया है पर आपको मैं एक चीज करूँगी कि जो दो चैन वाले लूप है वही से आप पॉफ स्टीच को साथ किजिएगा उसके बाद इस तरह से एक पंकुडी फिर दो स्किप करूँगी और थर्ड बारे चैन में इसको एक दो थर्ड में इसको अटाच करूँगी पॉफ स्टीच के साथ लिए इस तरह से यह दिखिएगा अब दूब चैन वाले जो सेंटर पाड है कहां पर पॉफ स्टीच बनाएं फिर दो स्किप करेंगे एक यह दू और थर्ड बाले में इसको अटाच कर देंगे पॉफ स्टीच के साथ अब जो डिस्टन्स है दो पॉफ स्टीच के बीच में जो हम पंकोडी बना रहे हैं वह उतना ही रखिएगा जितना कि दो चैन में या दो बलक्रोशिट में जितना स्पेस है उतके अकॉर्डिंग ज्यादा स्पेस मत रखिएगा और नहीं तो बहुत डिला डिला बन जाए तो वह आप अपने अकॉर्डिंग इसका एक स्पेस जो डिस्टन्स है या जितनी पंकोडी की साइज है वह आप लेख लीजेगा और एक चीज़ देहां दीजेगा क्योंकि हम यहां पे पॉफ स्टीचेस एक्स्टा आड नहीं करेंगे जो नमबर आप पॉफ स्टीचेस है वो सेम ही रहेंगे जितने भी राउंट हम इसके उपर बना रहे हैं सिर्फ चेंज क्या होगा जो दो पॉफ स्टीच के बीच में जो पंकोडी बन रही है उसका डिस्टन्स क्योंकि हर राउंट के साथ हमें क्या करना है थोड़ा थोड़ा बड़ा बनाते जाना है जब थोड़ा सा प्यार फुली आप यहां पी यह समझना जरूरी है आपको कि जो अंतर होगा उससे आप अपनी उमली केस से या अगर आप नए हो और आपको उतनी आइडिया और अंदाजा नहीं आता है तो आप स्केल ले लीजिए स्केल से दिखिएगा कि मैंने फर्स लेयर म कितना डिस्टेंस लिया है तो उससे थोड़ा सा जादा मैं सेकंड लेयर मिलूगे तो इस तरह से हमारा फर्स लेयर कंप्लीट हो गया अब सेकंड लेयर आएगा तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पॉफ स्टीज के उपर पॉफ स्टीज बनाना है तो 40 पॉफ बनेंगे उसमें कुछ कम जादा नहीं होगा पस यह जो डिस्टन्स है जो हमने पहले लिया था और आप इस वाले राउन में लेंगे वो हलका सा इक्स्टाइड होगा बहुत जादा भी मत बढ़ागा ना दीजेगा क्योंकि हर एक पंखुडी में हमें डिस्टन्स बढ़ा रहा है तो उसके कॉर्डिंग इसलिए मैंने आपको बोला अगर आप अपने बना चुके इस तरह की डिसे तो आप सबच जाएंगे पट पहली बार बना रहे हूं तो आप अपने जावते सुविधा की लिए स्केल ले लीजिए और स्केल में चेक किजेगा कि पर्स लियर म मैंने अगर एक सेंटीमेटर लिया था तो सेकेंड वाली लेयर में मैं एक सेंटीमेटर से 1.2 या 1.3 लोंगा उससे ज्यादा मत लीजिएगा एक दो बार आप बनाते से हैं स्केल से चेक कर दीजिएगा फिर आपको आइडिया आ जाएगा कि इतना डिस्टंस इस वाले रा कर सकते हो या अपनी जितने नाखोने की इतना डिस्टंस मेरी आ गया क्योंकि जिसने और इसमें बना चुके है जिसको तालपोश बनाना आता है चैन बनानी आता है तो नर्मली अल्दा लगा सकते हैं ठीक है डिजाइन बहुत सिंपल सी है बस उज़ादा खीचे ना और ज जाहन देना है बाकी कुछ नहीं करना इसी तरह से हम लोग चार लेयर बनाएंगे जो लेयर के संक्या है वो अपने अकोडिक कब ज़्यादा कर सकते हैं हमने यहां तक पांच लेयर बनाया थे सेम और हर एक लेयर में हम लोगों नहीं जो बीच वाली पंखुरिया है उनका करद दिस्टंस थोड़ा थोड़ा बढ़ाया था तो क्योंकि लेयर बढ़ रहे थे इसलिए तो इसमें बढ़ रहा है अब यह स्ट वाला लेयर है उसमें हम लोग दो पंखुड़िया बनाएंगे तो नॉर्मल पफस्टीज के ऊपर हमें पफस्टीज बनानी है जैसे मैंने आपको पहले भी पार्ट्स में बता चुकी हूँ यहां से मैंने उलन चेंज की है क्योंकि जो फ्वाइट वाली उलन थी वह कैमेरे में ठीक से आनी रहे थे क्योंकि बहुत जाधा रिप्लैट कर रही थी लाइट तो मैंने सुचा कि थोड़ा सा ओफवाइट यूज कर लेती हूँ जिस तरह से तो आपको वीडियो में समझ मे कि मैं डिजाइन किस तरह से बना रही हूँ जो हमारी डिजाइन है तो यहां से हम दो पंखुडिया बनाएंगे बस डिस्टन्स जो है हमें कम रखना है बतलब इसके पहले वाले राउंड में जो पंखुडियों का डिस्टन्स था जो लंबाई थी और ज्यादा थी तो इस में हम दो बना रहे हैं तो इसलिए थोड़ा सा डिस्टन्स जिससे अपने फर्स राउंड में बनाया था उतना ही रखिए और फिर दो बनाईएगा इस तरह से यह एक बन गई फिर उसी के उपर धागे को कीच के यह दूसरी बना देंगे तो इस तरह से क्या होगा एक के साथ भी बना सकते हो पर पफस्टीच बनाने से तोड़ा सा पफिने सा आ जाता है और डिजाइन तो भी अलग सी लगती है अगर आपको पफस्टीच नहीं पसंद तो आप नॉर्मल क्रोशिया के साथ विस्क को बना सकते हैं मैं सोच रही हूँ कि मैं उस तरह कभी ट्रा पंगोडिया बनानी है और फिर पफस्टीच बनाने है तो हर एक पफस्टीच के ऊपर एक एक पफस्टीच बनाना है इसमें आप पस यह द्यान रखिएगा कि डिस्सन्स आदा मत बनाईएगा क्योंकि दो पंगोडिया बना रहे हैं तो पंगोडियों का डिस्सन्स हमें थ यहां से मैं स्टार्टिंग करती हूँ जो वाइट वाला उले वह बहुत जादा रिफ्लाइट करा था कैमेरी के लाइट के साथ इसलिए मैंने सोचा कि मैं आफ वाइट वाला उल यूज़ करो तो अब जो हमारा यहां पर मैंने इसको अट्याज कर दिया फिस एक दो चैन और फिर क्योंकि वो लूप है दो चैन डबल कुशिया का तो उस पर हम सेमी बनाएंगे उस पर कुछ चैन जस्त नहीं करेंगे और यह देखे इस तरह से और जो हरे एक डबल कुशिया है जो चैन ह उस पर हम एक-एक डबल कुशिया बनाएंगे इस तरह से यह दिखिएगा यह दूस्त तो बस सिंपल सा है सरावन में बस देहां से दिखिएगा कि आप सेम लाइन के उपर की एक के उपर एक डबल कुशिया बनाईएगा क्योंकि जो नेक्स्ट हमारा लेयर बनने वाली है तो उसकी यह स्टार्टिंग है तो टोटल हमने यहाँ पर आपको पंद्रा 15 डबल कुरुश्य बनानी है यह पीछे के यह इस तरह से दिखेगा नॉर्मल सा है इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है हर एक डबल कुरुश्य के उपर बस आपको स्मूपल सा एक डबल कुरुश्य करना है बस थोड़ा सा केरफुली दीजिएगा कुछ छोड़िएगा मत कहीं पे भी क्योंकि आप एक चीज कर सकते हैं इसको थोड़ा सा फोल्ड कर दीजिए वहाँ से जैसे मैंने क्या है और फिर आराम से एक वहाँ पे चैन आपको दिख चाहेगी तो उस वाले चैन में आपको बस हुप को डाल की एक एक डबल कुरुश्य बनानी है इसी तरह से नेक्स्ट में तो टोटल आपको पंदरा दो चैन बनाएगे आपके एक और ये दो और फिर उसी में ही सेम आपको दो डबल एक डबल कुरुश्य बनानी है इस तरह से ये लेयर उपर की तरफ उठ खेया इसी तरह से आपको पूरा राउट कंप्लीट कर देना है बस द्यान दखिएगा कही एक्स्टा मत लीजेगा और कही छोड़ियेगा मत अर एक चैन में बस एक डबल कुरुश्य बनाएगा अब इसके बाद हमें हमारा नेक्स्ट राउट बनाना है जैसे हमने पॉफ स्टीचर बनाये थे वैसे भी यहाँ पे भी पॉफ स्टीचर बनेंगे बा और समझिएगा और फिर गनाईएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी फिर छोटी साइज से हम स्टार्ट करेंगे फिर दो स्किप करेंगे एक को और दो और थर्ड वाले में अटैच कर देंगे यही पाटन हमने पहले भी यूज किया है अगर आपने फर्स्ट और सेकेंड पा को कितना डिस्टन्स में लेने हैं तो दो स्किप करेंगे और थर्ड वाले में हम पॉफ स्टीच बना देंगे क्योंकि यह थोड़ा सा पतला सा ओल है तो इस वज़े से मैं इसको थ्री लेर ले रही हूँ और डबल इसके साथ यूज कर रहे हूँ अगर आप नॉर्मल यूज के साथ यूज कर रहे हो तो आप अपने अकॉर्डिंग बनाईए इसको और जितने भी ओल लगेंगे जो भ वीडियो में डाला कीज़े क्योंकि हम लोग डिस्क्रिप्शन नहीं दिखते तो मैंने सुचा कि वीडियो के लास्ट में मैं इस पर डिसकस जरूर करूंगी कि हमें कितना ओल चाहिए कितने साइज के बनाने के लिए कौन सा होक चाहिए कितना प्राइज लगेगा आपको टोटल कॉस्ट क्या होगे इसकी और फाइनल कितने दिनों में बन जाएगा नौर्मली तो इसलिए इसका डिसक्रिप्शन आप प्लीज लास्ट तक दिखिएगा मैं वहां पर आपको हर चीज डीटेल में एक्स्पें कर दूँगी तो बैक टूद गेर हम यहां पर मैंने प यहां फिर्ट भी बनाई इसको हम लोग पीनट भी बोलते हैं अगर आपको उस समझ में आता है तो पीनट जैसे फिर्ट की डिजाइन्स बनाते हैं तो اس में इसको पीनट से मेंशन किया जाता है ओंपन में यहां पर पंकुड़ी बनाऊंगी तो जितने हम लोग ने पहले लेयर में टोटल हमने 7 लेयर बनाए थे यहां पर हम लोग 5 लेयर बनाएंगे तो यह first layer हमारा complete हो गया बस आपको इसी के उपर एक एक layer बनाने है चार layer आप normal बनाओगे जैसे हम लोगों ने एक पंकुडियों के साथ बनाए थे और यह दिखिए दो ती चार और यह पांच तो पांच layer मैंने यह आपे normal पंकुडियों के साथ बनाए और जो last वाला layer है 6th layer उसको मैंने double पंकुडियों के साथ बना रही हूँ यह layers आप अपने distance के according इसको कम जादा कर सकते हो कि आपको कितना बड़ा तालपोश चाहिए नॉर्मल यह आप 8 layer का लो और हर एक layer में दो-दो का difference रखो या एक-एक का difference रख सकते हो इस तरह से आपको दो-दो पंकुडियों बनानी है लास्ट वाले राउंड में सिंपल सा पैटन है बस एक चीज आप समझ गए इसमें कि आपको पॉपस्टीज बनानी है पंकुडिया बनानी है और कुछ भी नहीं है इस पैटन में सिंपल सा है और पंदनी के बाद बहुत अलग जब हम लोग स्टार्ट करते है या फोटो देखते है तो लगता है कि यह बहुत ज़्यादा डिफरेंस है क्योंकि इसका पूरा स्ट्रक्शर ही अलग है बनाना आप स्टार्ट करते हो तो इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं है बस लीज्य में थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि हम लेयर बना रहे हैं इस तरह से मैंने नेक्स्ट वाला लेयर बना दिया इसको हम कट कर देंगे और फिर पीछे के साइड से जो भी धागा हमारा बचे का उसको टैक करके उसको फिनिशिंग लुक दे देंगे यह हमारे दो लेयर बन गए अभी हमारे और दो लेयर बनेंगे तो थर्ड लेयर है तो उसको वहाँ पर बनाएंगे जैसे पहले बताएं आपको इस तरह से आप फोल्ड ले दीजिएगा और बीच वाली जो दो चैन वाला पैटन है उसे मैं अटाच कर दिये जदागे को सिंगल क्रोशिया के साथ उसके बाद दो चैन फिर और लूप वाली दो चैन और फिर एक डबल क्रोशिया अब यहाँ पे डेफिनिटल क्रोशिया की संग्या कम होगी तो हमने पहले राउन में फिप्टीन बनाए थे क्योंकि हम तीन के डिफरेंस में बना रहे हैं तो इस वाले राउन में आपको हमें लग दो चैन हैं उनको हम स्किप्ट करेंगे ठीक है एक तो नाचरली कम हो जाएगा और दो स्किप्ट करेंगे तो यह हमारे टोटल ट्वेल नंबर डबल क्रोशिया बनेंगे आप प्लीज इस चीज डबल ट्रिपल केस में काउंट कीजे क्योंकि हम दो स्किप्ट कर है और थर्ड वाली क्रोशिया में इसको अट्याज करते हैं तो अगर आप थोड़ा भी कम जादा करते हो यहां पे तो क्या हो जाएगा कि जो हमारे पफ स्टीचेस हैं उसमें थोड़ा गड़बर होने की चांसेस है ठीक है तो आपको बस हर एक डबल चैन के ओपर एक एक यहां पे और लास्ट में एक-एक स्किप कर देना है बस तो टोटल ट्वेल नंबर आप बनाईएगा और फिर दो चैन फिर उसी में ही और एक कुरुशिया इस तरह से अब नेक्स्ट वाला तो उससे लगके यह जो है उसको स्किप करके फिर नेक्स्ट वाले चैन में हमने अट्याच कर दिया है उसके बाद पूरा एक के ओपर एक करेंगे जिसके पहले वाले राउंड में हमने क्या किया था कि जो दो चैन वाला पैटन है जो लूप बनता है कोने में उसी में हम ल तो टोटल ट्वेल नंबर के डबल क्रोशिय हमने बनाई यहां तो यहां अब जो पफ स्टीचेस बनेंगे एक बनेगा फिद दो स्किप होंगे थर्ड में आड होंगे तिन चार पांच छेस आठ आठ नोग दस ग्यारा बारा फिद दो चैन और फिर उसी में सेम पैटन है इस तरह से आपको पूरा राउंड कंप्लेट कर देना है यह दिखेगा अब इसके बाद नेक्स थर्ड लेयर बनेगी हर एक लियर के साथ जो राउंड है उनकी संक्या डेफिनेटली कम होती जाएगी स्टार्टिंग करते हैं हम लोग पफ स्टीच के साथ यह पफ स्टीच बन कर साथ दिया फिर यह बीच में एक पंकुड़ी पंकुड़ी स्ट वाला लियर है लाउंड तु चोटी साइज में बनेगी दो इसको स्किप करेंगे थर्ड वाले में इसको यह एटाच कर देंगे आ पिर पंकुडी बनेगी फिर दो स्किप करेंगे थर्ड वाले मिस को अटाच कर देंगे इसी तरह से पूरे राउंड को कम्प्लेट कर देना है बस हट राउंड के साथ और हट लेयर के साथ अपको यही ध्यान देना है कि जो डिस्टंस है पंखुडियों का उसको कम से शुरू करना है पहले राउंड से और लास तक बढ़ाते जाएंगे तो वो जो राउंड बनेगा तो ठीक से बनेगा नहीं तो हम कम जादा करेंगे त कहीं से टाइट लगेगा तो बस वहाँ पर आपको जान देना है इसलिए मैंने आपको पहले ही बलाया कि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि कितना छोड़ना चाहिए और कितना लेना चाहिए तो एक स्केल का यूज कर लीजिएगा एक लियर के साथ आपको थोड़े स इस पार्ट है उसको आउटलीं बॉर्डर करना तो यह देखिए नीचे से हमने बॉर्डर किया है थर्ड राउंड तब अब यहां से हम लोग फोर्थ ले स्टार्ट करते हैं यह देखिए यहां पर से उसी तरह से आपको डबल प्लेव लेना है और जो लूप है दो चैन व और फिर पफ स्टीच बनाएंगे अब इसके पहले जितने भी हमारे राउंड बने हैं वहां पर हम लोगों ने क्रोशिया के साथ अटाच किया है बट क्योंकि यह सबसे लास्ट वाला है और यह डिजाइन हमें दिखेगी क्योंकि बीच वाली जो बाकी लेयर से या तो उन से दो स्किप करेंगे और यहां पर हमारे टोटल 11 नमबर के डबल क्रोश्या बने थे तो यह कम पढ़ रही है तो जो पहली वाली है उसमें मैंने सिब एक स्किप किया है और पंखुडी बनाई है और उसके पात दो स्किप करके थर्ड वाले में अटाच किया है बस इतना सा चेंजस है क्योंकि हमें टोटल नमबर सेम रखने थे और 11 नमबर का जो पैटन था हमारा क्रोश्या का डबल क्रोश्या है इस वाले लेयर में टोटल 11 नमबर है एक कम पढ़ रहा था तो इसलिए मैंने क्या किया कि जो फर्स्ट वाला है कहीं पे भी आप अपने अकॉर्ड कहीं पे भी इसको एक एड़िस कर लीजेगा नॉर्मली हम दो स्किप करते हैं और थर्ड वाले में अटाच करते हैं इस वाले लेयर में कोही भी एक जगा पे आप एक स्किप करके दूसरा वाला पंखोडी पप स्टेच के साथ इसको अटाच कर दीजे इससे क्या होगा कि हम शップ भी नंबर और काउंट है इसकी पीछे वाले लेयर में और इसमें सेम हो जाएंगे पहले वाले में एक skip किया बाखी सब में दो-दो skip करके attach किया इससे तरह से आप layer बना दीजेगा चार-चार हमारे बने हैं हर एक round के साथ अब तो पहले हम लोगोंने 5 layer बनाए थे इसमें हमें total 3 layer बनाने हैं क्योंकि layer कम होते जाएंगे ठीक है यह दिखें layer के ऊपर layer बनाने हैं इसमें कुछ भी आपको difference नहीं करना और हर यह layers के साथ आपको बस पंखुडियों की size increase करनी है और last में हम जैसे मैंने आपको पहले बताया वैसे ही आपको दो पंखुडियों के साथ बनाना है तो यहाँ पर वैसे बनाया जैसे देख लीजेगा तो टोटल मैंने थ्री layer बनाया है एक यह पहले वाला फिर दूसरा और तीसरा और थर्ड लेयर में दो पंखुडिया बनाई है मुझे लगा यह आपको एक्स्पेंड करनी की जरुवत नहीं बस लेयर बता दू बाकी तो मैंने प्रीवेस वीडियो में बता ही चुकी हूँ कि किस तरह से लेयर बनेगी अब जो में पार्ट है वो बता देती हूँ मैं आपको तो हमने रेड कलर का धागा लिया यहाँ पर फिर उसको अटेच करके तीन चैन बनाई है तीन चैन और जो दो पंखुडियों वाला जहां बीच वारा पोजिशन है उस पे हम इसको सिंगल क्रुश्या के साथ अटेच करेंगे इसके बाद आपको तीन चैन और बनानी है यह तीन फिर सेम उसी में ही इसको सिंगल क्रुश्या के साथ अटेच कर देना है फिर और तीन चैन बनानी है फिर सेम इसको सिंगल क्रुश्या के साथ अटेच करना है फिर तीन चैन बनानी है और फिर सिंगल क्रुश्या के साथ यह तीन चेन वाला पैटर्न है इसमें कुछ और इक्सरा नहीं करना है फिर और तीन चेन बनानी है और इसको पफ स्टीच के ऊपर सिंगल कुर्शय के साथ अटाच कर देना है इस तरह से हमारा एक क्राउन जैसा फिनिशिंग और लूक बन जाएगा इसके बार और बत और रहें सिंगल कुर्शय के साथ इसको अटाच करेंगे फिर तीन चेन के साथ अटाच कर देंगे इसके बाद फिर से तीन चेन के साथ अटाच काते हैं الج को कि जुच कि इस तरह से एक डिजाइन बन जाएगी फिर तीन चेन और पफ स्रीच के उपर इसको हम सिंगल क्रुशा के सब अटाच कर देंगे कि यह दिखेगा इस तरह से दिखेगा और एक बाद देकलीज़े तीन चेन बनानी है सिम्पल सी दो पंखोडियों के बीच में school जगा है जिससे हाट अटाच कर के फिर तीन चेन पर सिंगल क्रुश्या के साथ अटाचर फिर तीन चेन से अटाच करेंगे तीन चेन मतलब तीन चेन का तीन दूप बनाएंगे यहाँ पर इसके बाद फिर आपको तीन चेन बनानी है और पॉप स्टीच के ऊपर सिंगल कुरुशय के साथ सिंपली अटाच कर देना है इतना सा इजी है कुछ भी ज्यादा नहीं है इसी तरह से आपको पूरा जो राउं पूपसूरत सा बनेगा अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजेगा अब ताल पोश कमेंड पाट इंट्रीम पॉरवेशन यह टोटल अपको 22-23 इंच का बन जाएगा इसे बड़ा भी बना सकते है जो मैंने साइस बनाया है वह 22 इंच का है और इसके 200-200 रुपई के बीच में इसकी कॉस लगी है और जो हुक साइज है मैंने तेरा नंबर का यूज किया है और अगर इसकी जो आप अपने अकॉर्डिंग इसको कम जादा कर सकते हो वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजेगा और थैंक यू पॉर लाइक